हेलो फ्रेंड्स, मैं समिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं बोट नेक पर बैक नेक डिजाइन आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसके लिए ये मेजरमेंट मैंने लिया है, स्क्रीन पर दिए हुए मेजरमेंट के अनुसार मैंने फैब्रिक को कट किया है। आप चाहे तो अपना मेजरमेंट लेते हुए ये डिज़ाइन बना सकते हैं। बैक पार्ट मेरा कटिंग हो चुका है, इसके साथ मेन फैब्रिक भी मैंने कट कर लिया है। अब पूरे राउंड में हमें सिलाई से अटैच करते हुए उसको बचे हुए फैब्रिक को कट कर लेंगे और फोल्ड करते हुए उसको हम नेक का मेजरमेंट लेते हैं। नेक विथ में रख रही हूँ मैं फोर इंच और ऊपर का नेक आ रहा है मेरा थ्री पॉइंट फाइव इंच पर और नीचे से भी विथ में रख रही हूँ मैं फोर पॉइंट फाइव इंच। ऐसा हम चौकोन बॉक्स तैयार कर लेंगे और इसको हम बोट नेक का शेप दे देंगे हल्के हाथों से। अब नेक की लेंथ आ रही है मेरी पूरी तैयार लेंथ है टेन पॉइंट फाइव इंच और विथ में रख रही हूँ मैं फोर पॉइंट फाइव इंच और ऊपर से एक इंच का डिस्टेंस रखते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे फोर पॉइंट फाइव इंच पर और ऐसा चौकोन बॉक्स तैयार करते हुए हम नेक का शेप दे देंगे हल्के हाथों से। इसी तरह से हमें नेक का शेप दे देना है। देखिए, नेक का शेप मैंने दे दिया है। अब इसको हम पेपर पेस्टिंग पर ड्रॉ कर लेंगे। नीचे का नेक हमें पेपर पेस्टिंग पर ड्रॉ कर लेना है। नेक के बराबर से हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है और एक इंच बाहर की तरफ लेते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे और बाहर की तरफ से हमें लाइन कट कर लेनी है। बराबर से बाहर की लाइन से भी हमें लाइन कट कर लेनी है। और अंदर का फैब्रिक कट, अंदर का ही कट करते हुए हमें एक नेक रेडी कर लेना है अस्तर के फैब्रिक पर और उसका मेजरमेंट लेते हुए मेन फैब्रिक पर राइट साइड पर हमें अटैच करना है ये नेक का डिजाइन और उसको सेंटर से सिलाई करते हुए पूरे राउंड में हमें सिलाई कर लेनी है और उसको पूरा कट कर लेते हैं नेक को पूरे राउंड में। और पूरे राउंड में हमें छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं। पूरे नेक को कॉर्नर बराबर कट कर लीजिएगा ताकि हमारे नेक अच्छी तरह से पलट जाए। अब ऊपर का भी नेक ऐसे ही रेडी करना है। तुरपाई की उरेब में पट्टी लेते हुए उसको अटैच कर लेंगे। ऊपर के नेक को आप चाहे तो पेपर पेस्टिंग से ही ये नेक बना सकते हैं। और पूरे नेक को हमें छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं और पट्टी को पलटाते हुए पट्टी को ऊपर से हमें एक सिलाई कर लेनी है। अब पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की सिलाई लगा लेते हैं। बचे हुए फैब्रिक को बराबर से कट कर लेंगे और पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए क्रॉप स्टिच लगा लेंगे। देखिए, मेरा ऊपर का और नीचे का दोनों नेक रेडी हो चुके हैं। अब हमें बैक पार्ट की प्लेट्स दे देनी है। एक इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमें बैक पार्ट की प्लेट दे देनी है। दोनों प्लेट्स जो हमने एक इंच का मार्जिन लिया था उसको बराबर करते हुए हमें ये प्लेट्स दे देनी है।
अब नीचे में हमें कमर पट्टी लगाते हुए उसको कंप्लीट कर लेंगे। कमर पट्टी मेरी अटैच हो चुकी है। अब पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें एक सिलाई कर लेनी है। अब पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की सिलाई लगा लेते हैं। अब पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए एक रफी स्टिच लगा लेंगे। देखिए मेरी कमर पट्टी भी अटैच हो चुकी है। अब नेक को लगाने के लिए हमें एक बो रेडी कर लेना है। देखिए नेक रेडी हो चुका है। अब पट्टियों के लिए मैंने 2.5 इंच की पट्टी ली है और लेंथ में ली है मैंने 5 इंच की। इसी तरह से सीधी करते हुए उसको सीधी कर लेंगे, सिलाई करते हुए उसको सीधी कर लेंगे। कॉर्नर अच्छी तरह से निकाल लीजिएगा। देखिए ऐसे हमें दो पट्टियाँ रेडी कर लेनी है। अब सर्कल में अस्तर का फैब्रिक लेते हुए 3.5 इंच का सर्कल में कट कर लेना है और हाफ इंच सिलाई मार्जिन के लिए बढ़ाकर कट कर लेना है। ऐसे मेन फैब्रिक पर हमें राइट साइड पर रखेंगे और उसको हम पूरे राउंड में स्टिच कर लेंगे। पूरे राउंड में हमें स्टिच कर लेना है। अब अस्तर के मेन फैब्रिक को अस्तर के बराबर से कट कर लेंगे और पूरे राउंड में हमें छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं। पूरे राउंड में छोटे छोटे कट्स लगा लेते हैं, सिलाई ना कटे उसका ध्यान रखें। अब अस्तर को हम सेंटर से कट कर लेंगे और उसको हम पलटा लेते हैं फैब्रिक को। अच्छी तरह से कोई नोकीले चीज़ों से आप उसको पलटा लीजिएगा बराबर से और उसका सेंटर मार्क निकालते हुए उसको हम बो रेडी करेंगे। बो का शेप दे देना है और सुई धागे से उसको सेंटर से स्टिच कर लेंगे और उसको पक्का कर लेंगे। सुई धागे से हमें पक्का कर लेना है। देखिए बो का शेप रेडी हो चुका है। अब ये भी रिबन भी मेरी रेडी हो चुकी है। अब बो को लगाने के लिए एक कॉन्ट्रास्ट में कोई फैब्रिक लेते हुए आप उसको सेंटर से लगा सकते हैं। मैं ये मेन फैब्रिक का ही फैब्रिक लिया है और उसको सिलाई से अटैच कर लेंगे और उसको हम पलटा लेंगे। देखिए मेरा ये बो रेडी हो चुका है। अब इसको हम मेन फैब्रिक पर नेक पर अटैच कर लेंगे। सुई धागे से अटैच करना है, नहीं तो आप सिलाई सिलाई से ही अटैच कर सकते हैं। देखिए बो भी मेरा रेडी हो चुका है। अब इसको हम सुई धागे से कोई शो पीस की बटन अटैच करते हुए इसको हम सुई धागे से फिक्स कर लेंगे।
देखिए ये फिक्स हो चुका है। देखिए मेरा बैक पार्ट भी रेडी हो चुका है। अब इसकी हम फिटिंग देखेंगे। फ्रंट पार्ट का वीडियो मैंने पहले ही चैनल पर अपलोड किया है। अभी बैक पार्ट भी रेडी हो चुका है। अब हम फ्रंट और बैक की फिटिंग देखेंगे। कमेंट में पूछा गया था फिटिंग बताइए, इसलिए मैं ये वीडियो फिटिंग के लिए ही बनाया है। अब फ्रंट पार्ट लेते हुए शोल्डर को हम अटैच कर लेंगे बराबर से। तुरपाई की पट्टी खोलते हुए उसको हम बैक पार्ट की तरफ से पलटाते हुए उसको हम सिलाई करेंगे ताकि फिनिशिंग के साथ हमारा शोल्डर अटैच हो। दूसरे साइड के भी तुरपाई की पट्टी थोड़ी निकाल लेंगे और उसको पलटाते हुए उसको इसी तरह से पलटाते हुए उसके ऊपर से हमें सिलाई कर लेनी है। अब हमें आर्म होल चेक करना है, बराबर है कि नहीं, कम ज़्यादा है तो हम थोड़ा छाट लेंगे। अब स्लीव्स मेरी रेडी है और फ्रंट पार्ट फ्रंट पार्ट की तरफ करते हुए उसको हम सेंटर से अटैच करेंगे। जो हमने फ्रंट का आर्म होल कट किया था उसको फ्रंट पार्ट में ही आना चाहिए और सेंटर से हमें स्लीव्स अटैच कर लेंगे। दोनों साइड की सिलाई बराबर से लगाते हुए उसको हम अटैच करेंगे और आप दूसरी सिलाई फिनिशिंग के साथ लगा सकते हैं। और दूसरी साइड का स्लीव्स भी रेडी करने से पहले उसको हम चेक कर लेंगे। बैक और फ्रंट का पार्ट बराबर है कि नहीं चेक कर लेना है और उसके बाद ही स्लीव्स अटैच करनी है। अगर आप आपका फ्रंट और बैक पार्ट थोड़ा कम ज़्यादा हो तो उसको छाट लेंगे आर्म होल की तरफ से, तभी स्लीव्स को अटैच करना है। देखिए मेरे दोनों साइड की स्लीव्स अटैच हो चुकी है। अब गुम सिलाई के लिए हमें मेन फैब्रिक के राइट साइड पर एक सिलाई कर लेनी है बराबर से और बराबर सीधा उसको कट कर लेंगे और उसको पलटाते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई कर लेंगे। पलटाते हुए एक एक पैर का मार्जिन रखते हुए उसको सिलाई दबाने के लिए एक सिलाई अटैच कर लेंगे, एक सिलाई कर लेंगे हम। अब मेजरमेंट लेते हुए हमें सिलाई करनी है। वेस्ट वेस्ट में आ रहा है मेरा सेवन इंच, चेस्ट आ रहा है एट पॉइंट फाइव इंच और स्लीव्स का राउंड आ रहा है मेरा सिक्स इंच। ऐसी सीधी लाइन ड्रा कर लेंगे और उसी हिसाब से हमें स्टिच कर लेंगे। ऐसी ऐसी फिटिंग की तो अच्छी तरह से हमारी फिटिंग बहुत परफेक्ट आ जाती है। अब दूसरे साइड से भी वैसे ही हमें गुम सिलाई दबाने के लिए एक सिलाई कर लेंगे, कॉर्नर की सिलाई लगा लेंगे। अब हम मेजरमेंट लेते हुए दोनों साइड की सिलाई कर लेंगे। विथ में रख रही सेवन इंच और चेस्ट आ रहा है एट पॉइंट फाइव इंच और स्लीव्स का राउंड आ रहा है मेरा सिक्स इंच। ऐसी सीधी लाइन ड्रॉ करते हुए हमें फिटिंग सिलाई लगा लेनी है।
देखिए फिटिंग सिलाई मेरी कंप्लीट हो चुकी है। हाफ इंच का मार्जिन रखते एक सिलाई और लगा लेंगे। देखिए मेरे दोनों पार्ट मेरा ब्लाउज रेडी हो चुका है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आप चैनल पर पहली बार आई है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।